आज हम बनाने वाले हैं calla lily flower. तो हम सबसे पहले उसकी पेटल ड्रॉ करते हैं। यहाँ पे इस टाइप से कर्व करते, ज्वाइन करते हैं, नीचे से भी you alphabet जैसा। अब यहाँ पे हम उसका स्पैजिक्स ड्रॉ करते हैं और ऊपर का पार्ट नेचुरल स्मूथ लेयरिंग में होता है, उसी टाइप से यहाँ स्टेम ड्रॉ करते हैं, ऊपर से बड़ी होते होते नीचे छोटी। तो वापस एक दोबारा सा फ्लावर ड्रॉ करते हैं, पॉइंट बना लिया, यहाँ से कर्व करते हुए ज्वाइंट करना है, यहाँ पे रोकना है और इस टाइप से ड्रॉ करना है स्टेम। पूरा ड्राइंग लाइट लाइट ड्रॉ करना है क्योंकि हम वाटर कलर करने वाले हैं। यहाँ पे हमने इस टाइप से दोनों साइड ज्वाइंट कर लिया है, ऊपर का पॉइंट बना लिया है और नीचे से लेयरिंग वाला पार्ट और यहाँ स्टेम। इस टाइप से यहाँ पे हम थोड़ा कर्व बम्पटी शेप करते हुए लीफ ड्रॉ करते हैं, कर्व करते हैं। लंबी सी लीफ होती है इसलिए यहाँ से इस टाइप से ज्वाइंट करना है। यहाँ पर भी उसी सेम एज it is दोनों साइड से, बीच में भी कुछ लंबी लंबी सी पत्तियां ड्रॉ कर लेते हैं। लाइट लाइट ड्रॉ करना है, ये चीज़ें हमेशा ध्यान देना है। बहुत पेंसिल को प्रेशर देके नहीं, वाटर कलर है इसका यूज़ करेंगे, पॉइंट वाले ब्रश है राउंड वाले उसका यूज़ करना है और टिश्यू पेपर। सबसे पहले हम इरेज कर लेंगे लाइट लाइट। इरेज हो जाने के बाद हम क्लीन वाटर से वॉश कर लेते हैं क्योंकि कलर एक दूसरे में मिक्स होना चाहिए, इसलिए हम वॉश करते हैं। वॉश हो जाने के बाद 5 मिनट तक सूखने देना है। स्पाजिक के कलर्स के लिए हमने chrome yellow, lemon yellow use कर सकते हैं और ये हमेशा येलो कलर का ही होता है। फ्लावर कोई भी कलर के हो सकते हैं लेकिन ये येलो और लेमन। कलर कॉम्बिनेशन हम हमारे चॉइस के हिसाब से ले सकते हैं फ्लावर्स का। तो यहाँ पे हमने मैजेंटा कलर्स लिया है, पहले डार्क लगाया और उसी को स्प्रेड किया लाइट लाइट शेड में। इस टाइप से हम एक बार लाइट लगा लिया, फिर हमें कितना डार्क चाहिए कितना नहीं उस हिसाब से हम उसको लाइट लाइट शेड नीचे की ओर करते हैं। तो इस टाइप से करना है। उसे हम सूखने देते हैं, ड्राई होने देते हैं, तब तक हम दूसरे पेटल्स कर लेते हैं। यहाँ पे डार्क और फिर एक बार ब्रश को धोना है, पोंछना है और फिर उसको यूज़ करना है। उसमें का जो पानी रहेगा, कलर्स रहेगा वो निकालते हैं। जैसे यहाँ पे डार्क शेड कर लिया, फिर उसको मर्ज कर रहे, तो मर्ज अच्छे से होना चाहिए, बहुत सारे पैचेस नहीं, और हल्के हल्के हाथ से करना है। अब जो स्पाजिक्स है उसके आजू बाजू में डार्क शेड करते हैं क्योंकि हमें उसको दिखाना है कि वो अंदर है। जो चीज़ ऊपर दिखानी होती है उसके नीचे में हम लोग डार्क शेड करते हैं। तो पहले डार्क कर लिया, अब उसी को हम ऊपर की साइड में मर्ज कर लेते, एकदम natural layer by layer light light shade करना है। बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा कलर भी नहीं। हम मल्टी कलर्स फ्लावर्स बना सकते हैं, येलो कलर्स, light blue shade, इस टाइप के शेड भी यूज़ करके हम फ्लावर्स बना सकते हैं। तो यहाँ पे तीनों फ्लावर सेम साइज़ में है, सेम कलर कॉम्बिनेशन में। यदि यहाँ पे हमें दूसरे कलर कॉम्बिनेशन में करना है तो भी हम कर सकते हैं। इसमें हमारे चॉइस के कलर कॉम्बिनेशन के फ्लावर्स हो सकते हैं। पहले लाइट लाइट शेड करना है, फिर उसके ऊपर मिडल बढ़ाना है, फिर डार्क, ऐसा स्टेप बाय स्टेप, और उसको मर्ज करना है। तो मर्ज करते समय ब्रश को धोना है, पोंछना है और फिर उसको यूज़ करना है। यहाँ पे हमें डार्क शेड दिखाना है, इसलिए डार्क शेड रहने दिया और ऊपर में हम इसको मर्ज करते हुए लाइट लाइट शेड। तो यहाँ पे हम ब्रश पोंछ लेंगे और फिर उसको यूज़ कर सकते हैं। इस टाइप से धोना है, पोंछना है, थोड़ा सा पानी है ब्रश के अंदर और उसी को स्प्रेड कर देते हैं। तो इसी टाइप से ये जो लेयर है टर्न है, इसलिए वहाँ पे लाइट शेड है। पूरा सूख गया, उसके बाद हम थोड़े से डार्क शेड डाल सकते हैं पूरा हो जाने के बाद। ये जो स्टेम है उसके कलर कॉम्बिनेशन के लिए सैप ग्रीन का यूज़ कर सकते हैं, उसमें येलो ऑकर या फिर क्रोम येलो, लेमन येलो का भी यूज़ कर सकते हैं। एक साइड से हमने डार्क किया, अब उसी को ब्रश पोंछ के थोड़ा सा स्प्रेड कर दिया तो शेडिंग लुक आ जाता है। तो यहाँ पे हम थोड़े थोड़े मल्टी कलर इसमें यूज़ कर सकते हैं, जैसा blue shade, navy blue, Prussian blue जो होता है, कोबाल्ट ब्लू यूज़ कर सकते हैं। तो ग्रीन के shade different different mix colour combination में भी हम लीफ बना सकते हैं। जो पत्तियों का कलर है थोड़ा सा चेंज हो सकता है, इसमें light, middle, dark shade step by step करना है। तो इस टाइप से हम यहाँ पे भी बना लेते हैं। अब ये थोड़ी सी डार्क शेड है, फिर उसमें हमने सैप ग्रीन और क्रोम येलो को मिक्स किया, फिर वापस इस टाइप से कलर मिक्स करके देखना है और यूज़ करना है और ब्रश को पीछे पकड़ के रखना है, बहुत पास में नहीं। कलर कॉम्बिनेशन करते समय वाटर का परसेंटेज ज़्यादा होना चाहिए, कलर का परसेंटेज कम होना चाहिए। बहुत थिक थिक कलर यूज़ नहीं होते, पेपर के रोए भी बाहर नहीं आना चाहिए। तो इस टाइप से हम यहाँ पे थोड़ी सी ग्रास बना लेते, ड्राई हो गया, उसके ऊपर ऐसा इफेक्ट भी डाल सकते हैं और वापस दोबारा से इस टाइप से। अभी जो बैकग्राउंड है हमारे मनपसंद कलर कॉम्बिनेशन में कर सकते हैं। ब्रश बहुत दूर पकड़ के रखा है, हल्के हल्के हाथ से करना है। और भी हमें कुछ बटरफ्लाई वगैरह ड्रॉ करना है तो हम ड्रॉ कर सकते हैं, उसे भी कलर कर सकते हैं। बैकग्राउंड का कलर भी लाइट लाइट ही शेड में कर रहे हैं। इस टाइप से पूरा बैकग्राउंड कर लेने के बाद उसे हमें ड्राई होने देना है, सूखने देना है। पूरा ड्राई हो जाने के बाद यहाँ पर हम ब्लैक पेन का यूज़ कर सकते हैं, यदि हमें करना है तो, नहीं करना है तो भी चल सकता है। यदि हमें करना है आउटलाइन तो कर सकते, अदरवाइज नहीं कर सकते। तो इस टाइप से हम पूरा आउटलाइन कर लेते हैं।
और कुछ इफेक्ट देना है तो इस टाइप से जिगजैग जिगजैग भी कर सकते हैं। तो इस टाइप से हम एक सुंदर सा calla lily का ड्राइंग बना सकते हैं वाटर कलर में। आपको ड्राइंग कैसा लगा है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और आने वाले नए नए वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। Thank you.